आरूप लगे हैं और केस भी दर्ज हुआ है बतादे 24 मार्च को कॉंग्रस प्रत्याशी पर पैसे बांतने का आरूप लगा था बस्तर जला निर्वाचन अधिकारी ने इसे आचार सहिता का उलंगन माना कवासी लखमा और जला अध्यक्ष के खिलाफ फायार भी धर्ज प्रत्याशी श्रीकवासी लखमा जी का चौबीस तारीक को जो राली के पैसा बाटने का एक तस्वीर और वीडियो हमारे संज्ञान में आये थी जिसको संज्ञान में लेते हुए के आधार पर एक सो तैइस में उनकी खिलाफ जो है प्रकरण दर्च की गई है साथी साथ में सुशिल मौरिया जो जिला अध्यक्ष है जिनको एमसी सी उलंगन ना करते हुए पूरे राली का आउजन करने का जिम्मेदारी दी गई थी उनकी खिलाफ भी एक प्रकरण के मैदान में आने से घबरा गई है डबल इंजन की सरकार प्रसासन के दबाव बनवाकर फाया दर्जती है बिना सिकायत के भारते जनता पार्टे के किसी भी नेता ने लिखित में सिकायत भी दिया है चुनाव आयोग कि यहां के ज्वाला अधिकारी है डबल इंजन को खु मचारियों से आवदन दिलवाते हैं और एक पच्छी कारवाई करते में अफायार दर्ज कर देते हैं जगदलपुर का जिक्र करेंगे अफायार पर कवासी लखमा का बयान आया है मैंने नहीं किया आचार सहिता का उलंगन उन्होंने कहाई कि सयोग को प्रलोभन बताया गय है प्रशासन के कारवाई को गलत बताया गया है कवासी लखमा द्वारा क्या कुछ उन्होंने कहा सुनिए आप भी पर पर्शासन ने यह आरे असस का दलाल बन के मैं चीग आरोप है बीजिपी को दलाल बन के नहीं करें हम कागरी सी लोग सूड़ी नहीं पेने हैं जाहिल जाने बीन ही ड़ए रहेंगे हम लोग लड़ने में नहीं ड़ए इसले इस टेप का अरकात पहला बस्तर में परशा ब्योर सी जनता पार्टी आर नेकले दबाने के लिए डरा नेकले कोशिश कर रहा है हम डरने वाले लोग नहीं है इतना है मेरा निवेदन है जो मंडल अध्यक्ष से हार गया क्या चुनाव जीतेगा हम ग्यारा की ग्यारा सीट जीत रहे हैं सीम ने ये भयान दिया है पूरी गारा की गारा सीट जीत रहे हैं वालकि हम तो यह कहेंगे कि कोई वहां पर मिले नहीं और जो पुराने और अभी तक सांसद हैं दीपक बैज जी जो किसी सी चेर्मेंगी है हमारा एक मंदल अध्यक से हार गए विधान सभा में हमारा एक मंदल अध्यक जो मंदल का देच होता है वो उनको हरा दिया और उनकी हिमत नहीं हुई फिर से बस्तर में लड़ने की और जवरस्ति कवासी लखमा को हमको लगता है कि बली का बक्राव पार्टी ने बनाई है दीपक बैच के बयान पर वीजेपी ने परक्वार भी किया का कि कॉंग्रस इसी तरह के काम के लिए मशहूर है जनता सब देख रही है बस्तर के निवासी है यहां के हर परंपरा को हम मानते हैं और इसके बाद जहां भी मंदीर मस्जीद जहां भी जाए हम देव गुड़ी जहां भी जाएं हम नारियल, फुल माला, कई 11 रुपए या कई इंक्याउन रुपए, कई 101 रुपए हम चड़ाते हैं यह परंपरा है ताकि देवे देवता और वहां के पुजारियों के लिए वहां के साथ सज्जा के लिए काम है अगर इस परकरण में आचार सहीता का उलंगन हुआ है क्या इसमें जाच हुई क्या तो बिना जाच के एफ आई यार क्यों तो लखमा का टिकेट काटने की मांग कॉंक्रस निताप शेव नारायन देवेदी ने ही की है पाटी अध्यक्ष खरगे को लेटर लिखा है देवेदी ने लखमा को दागी बताया है लखमा के नारकोट टेस्ट की जरूरत भी बताई है जीरम घाटी मामले को लेकर निशाना उनके द्वारा सधा गया प्रभारी मंत्री रहते हराई बस्तर के सभी सीटे ये भी देवेदी ने कहा है तो ये गंबीर आरोप लगाए गए है और खरगे को लेटर भी लिखा गया कॉंग्रेस निताशिव नारायन देवेदी ने मांग की है कि लखमा का टेकट काटा जाए और लेटर लिखा है सिक को लेकर के खरगे को कांग्रेस की सूची जारी हुई है जिसमें बस्तर से सुकमा के विधायक और पूर्व प्रदेश सरकार कांग्रेस के मंतरी कवासी लखमा को टिकिट दी गई है वहां से लोकसवा की जबकि ये जीरम नक्सिली हमले 2013 जो घटना हुई थी जिसमें कांग्रेस के तातकारीन प्रदेश अधर से 32 लोगों के खत्ता हो गई थी उसमें ये संदिक्द है मैंने इनके खिलाफ में नयाईक आयवजाज को एक सपत्पत्र विध्य था जिसमें कवासी लखमा की नार्को टेस्ट की मांग की थी और कवासी लखमा के संदिक दोने के बाद कही थी जिसकी रिपोर्ट राज्य सरकार को सौपी गई थी लेकिन मुपेज मुक्मंती रहते वे चार साल तक उसको दबा कर रखे उसको नहीं पटल में रखा गया तो छत्ती जो जनता ही जानना चाहती है इस हट्या के पीछे को नहीं रिपोर्ट कर सार भी दिखे जाए और सीएम ने शिव नरायन पर बयान दिया जीरम कान को पूरा देश जानता है जीरम कान में कवासी कैसी गतिविधी थी ये भी सीएम ने बयान दिया है तो ये आपने सुना इससे पहले बयान कॉरा देश जानता है कि धीरम कान में मनलब किस तरह से उनकी गतिविधी थी सब जानते हैं तो और अब कांग्रेस पार्टी बिल्कुल बिठाव में है कवे लोग टिकट वापस कर रहे हैं कवे लोग कांग्रेस के टिकट से लड़ना नहीं चाहा रहे है अच्छे अच्छे लोग सब कांग्रेस छोड़ छोड़ के नमीन जिंदल जी जैसे उद्योपती जो सांसद भी थे उनकी माता जी वो भी मिनिस्टर थी कांग्रेस से वो सब छोड़ छोड़ के आट भाज़पा में आ रहे है तो आज समझ सकते हैं कि कॉंग्रेस की का इस्थिति है देशने। पुपेश बगेल की मौझूदगी में अपना पर्चा भरेंगे लखमा। बिलकुल कल नामांकन का अंतिम दीन में है और कॉंग्रेस पार्टी भी कल हमारे उम्मिद्वार के साथ नामांकन भरेंगे। एथियासिक नामांकन होगा साथ ही 36 गड़ के हमारे तमाम बड़े नेता और हमारे लोकसवा के तमाम बरिष्ट कांगरियों स्युक्साथ हम दलबल के साथ कलना मांकन भरने जा रहें। झाल झाल के साथ ने जने जाल के साथ हमारे तमारे रहें।